Welcome back, आप देख रहे हैं Investor Marathon Budget स्पेशल, जहां हम दे रहे हैं आपके शेयर, पर्सनल फाइनेंस और टैक्स से जुड़े तमाम सवालों के जवाब। और आपको बता दें कि हमारे इस खास शो में हमारे साथ मार्केट एक्सपर्ट राजेश जैन भी जुड़ रहे हैं। राजेश, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस शो में। चलिए अब सीधे चलते हैं हम मुंबई, जहां, अ, हमारी संवाददाता कविता कृष्णन के साथ कुछ लोग जुड़ रहे हैं और अपने सवाल पूछना चाहते हैं। कविता, गुड मॉर्निंग। काफी भीड़ आपके साथ यहाँ इकट्ठा हुई है, क्या जानना चाहते हैं लोग?
जी, काफी भीड़ है और लोगों के, लोग अपने, अ, डिसीजंस जो है, जो बाइंग डिसीजंस है वो अब रिवर्क कर रहे हैं, अ, बजट के बाद। हमारे साथ, अ, गुंजन है। गुंजन, अ, गुंजन भी अपना एक बहुत बड़ा परचेसिंग डिसीजन लेने वाले हैं। आइए उन्हीं से बात करते हैं, वो आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं। गुंजन।
या, अ, पोस्ट बजट आज की डेट में हमें डीजल व्हीकल प्रीफर करना चाहिए या पेट्रोल?
जी बताइए, पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, लेकिन पेट्रोल के दाम ज्यादा बढ़ रहे हैं। इन्हें पेट्रोल या डीजल कार कौन सा खरीदना चाहिए?
ओके, ये
ये सवाल I think, uh, Sumit, अगर आप आंसर करना चाहें।
<laughs> ये बहुत बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है आज के टाइम पे कि पेट्रोल या डीजल है, बट, बट हिस्ट्री में जाके आप देखें तो डीजल का जो प्राइस होता है वो गवर्नमेंट ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करती है और उसके तहत, अ, डीजल की प्राइस में जो बढ़ोतरी होती है पेट्रोल के सामने इतनी नहीं होती है, बट वो हिस्ट्री है, आगे क्या वो चलेगा या नहीं चलेगा बोलना बड़ा मुश्किल है, बट एज ऑफ now अगर डिसाइड करेंगे तो हमारा एडवाइस रहेगा डीजल कार की तरफ जाइए।
हम्म।
चलिए,
और मे, मेरा फर्क थोड़ा सा इसमें फर्क है क्योंकि ये समस्या मेरे पास भी आती है, तो मैं तो अपना उदाहरण दे देता हूं कि कैसे लेता हूं मैं डिसीजन कि डीजल की कार लूं या पेट्रोल की कार। पहले ये देखता हूं कि एवरेज कितने किलोमीटर यूज करूंगा कार को। अगर ये नहीं पता हो तो कॉस्ट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसलिए भैया अगर आप भी खरीदना है गाड़ी डीजल की या पेट्रोल की तो जरा सोच लें एवरेज कितने किलोमीटर रोज चलेंगे आप।
चलिए गुंजन, क्लियरली I hope आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया है। यहाँ पर पर्सनल फाइनेंस के एक्सपर्ट और टैक्स गुरु दोनों ने आपको यही रिकमेंडेशन दी है, अ, डीजल कार को प्रेफर कीजिए महंगाई को यहाँ देखते हुए, और ये भी जरूर देखिए कि आप कितना, आपका एवरेज यूटिलिटी यहाँ पर कितना होगा। चलिए मुंबई से ही एक कॉलर है, एक दर्शक हैं जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं फोन लाइन पर, दुर्गेश्वरी जगताप इनका नाम है। अ, जगताप जी, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी हाँ, मैंने अशोक लेलैंड लेकर ले रखे हैं फोर्टी एट रुपीज़ से। इसे होल्ड किया जाए या सेल किया जाए?
आप कितना लंबा रुक सकती हैं दुर्गेश्वरी जी?
मैं फ्यूचर्स में लिया हुआ है, मार्च फ्यूचर्स में।
ओके, चलिए राजेश से ही एक चेक लेते हैं। राजेश, अशोक लेलैंड, अ, कैसा लग रहा है आपको? 48 के पास दुर्गेश्वरी जी ने लिया है, पोस्ट बजट आपको लगता है कि कुछ फायदा इन्हें मिलता हुआ दिख सकता है और कितना रुकना चाहिए?
अ, मैं समझता हूं कि कल के उछाल के बाद ये, अ, लगभग, अ, सात से आठ प्रतिशत प्रॉफिट बना रहे हैं।
जिसकी मुनाफा वसूली इन्हें करनी चाहिए और अपने सारे के सारे निवेश को इस समय आधा उसमें से निवेश ये टाटा मोटर्स में स्विच कर लें और आधा निवेश उसमें से ये मारुति में ले जाएँ या महिंद्रा में ले जाएँ, तो मैं समझता हूँ कि इन्हें रिटर्न्स भी बेहतर मिलेंगे और इनकी मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी बढ़ जाएगी। निवेशक ये याद रखें कि अशोक लेलैंड को जो सबसे बड़ा फायदा बजट से हो सकता था वो होता था J N N U R M में यदि सरकार का एलोकेशन बढ़ता, तो वहां पर हमने कोई ज़्यादा वृद्धि देखी नहीं है। पहली बात यह है। दूसरी बात यह है कि कमर्शियल व्हीकल की जो साइकिल होती है वो शायद इस समय थोड़ी सी थक जाएगी क्योंकि इंटरेस्ट की दरें बढ़ने वाली हैं।
बिल्कुल।
तो वहां पर भी अशोक लेलैंड को टाटा मोटर्स की तरह एक ब्रॉड बेस्ड बिजनेस मॉडल या विदेशों में इस बिक्री बढ़ने से फायदे की कोई आशा नहीं है। तो यहाँ पर अशोक लेलैंड में मुनाफा वसूली कर कर आप टाटा मोटर्स में तो अवश्य जाएं और साथ साथ थोड़ा सा और ब्रॉड बेस करें अपने, क्योंकि आपके पास 4800 शेयर हैं यदि मैंने सवाल सही सुना है तो आप थोड़ा सा सेक्टर में भी डाइवर्सिफाई कर लीजिए और यदि बचे हुए आधे में से आप 25% मारुति में डाल दें और 25% आप महिंद्रा में डाल दें तो आपके पास ऑटो शेयर्स का एक बहुत अच्छा पोर्टफोलियो हो जाता है।
हम्म बिल्कुल। हाँ। ओके, और किस तरह के टारगेट्स अमूमन देख के चल सकते हैं या फिर कितना आ, ये बढ़त की उम्मीद कर सकते हैं इन शेयर्स में?
देखिए, आपने ये सवाल बहुत अच्छा पूछा है। सबसे पहले निवेशक ये याद रखें कि भले ही वे अशोक लेलैंड में बने रहें या फिर जो तीन शेयर्स जिन्हें बताए गए उन्हें खरीदें, उन्हें कोटेशनल लॉस का रिस्क बना रहेगा, क्योंकि ऑटो क्षेत्र में ये ना भूलें कि पिछले दो दिनों में जो 7 से 15% अक्रॉस स्टॉक्स जो तेजी आई है वो शॉर्ट कवरिंग और एक्साइज ड्यूटी में 2% बढ़त न होने की राहत की वजह से आई है।
okay. हम्म हम्म हम्म
क्षेत्र की दिक्कत अभी खत्म नहीं हुई है, खासकर जिसमें से है मार्जिन स्क्वीज होना, तो स्टॉक प्राइस में अभी भी गिरावट आ सकती है, पर यदि वे उससे ना घबराएं और बने रहें तो सन 2011 में उनके निवेश के स्तर से उन्हें कभी भी 20 से 25% आसानी से प्राप्त हो सकते हैं।
ओके। ओके।
चलिए अब रुख करते हैं भोपाल का, जहां से कुछ लोग हमारे एक्सपर्ट से सवाल करना चाहते हैं। हमारे साथ वहां पर मौजूद हैं हमारे रिपोर्टर हेमेंद्र। हेमेंद्र, आ, क्या सवाल है भोपाल के लोगों के मन में बजट के बाद अपने पर्सनल फाइनेंस से जुड़े हुए?
जी, बहुत सारा कंफ्यूजन है लोगों में भोपाल के अंदर। मैं सीधे आपसे कहूंगा, आप बताइए आपके क्या सवाल हैं हमारे एक्सपर्ट्स के लिए।
जो पंद्रह लाख रुपए तक का हाउसिंग लोन का बजट में प्रावधान किया गया है, जिस पे एक परसेंट डिस्काउंट की बात की गई, उस बारे में थोड़ा सा जानकारी चाहेंगे।
ये डिस्काउंट के बारे में जो पंद्रह लाख का जो हाउसिंग लोन में प्रावधान किया गया है, उसमें सब्सिडी के ऊपर थोड़ी जानकारी जानना चाहते हैं।
ऑल राइट, इस पे सुमित आप अगर जवाब देना चाहें इस बारे में और जानकारी, इन्हें कैसे फायदा उठा सकते हैं इसका?
प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत और you know सस्ते हाउसिंग के लिए गवर्नमेंट ने इसमें एक बेनिफिट दिया है, पंद्रह लाख तक का एक परसेंट का बेनिफिट है। तो ज़रूरी अगर जिनका बजट है उतने घर में उतने कॉस्ट में घर लेने का, तो उनको उसका बेनिफिट लेना चाहिए। बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि आज के दौर में किसी एक अच्छे शहर में पंद्रह से बीस लाख में आपको किस तरह का घर मिलेगा, वो आपके बजट में फिट बैठता है, आप वो लेना चाहते हैं या नहीं, वो बात अलग है। अगर आप देखें तो एक एक बेनिफिट है जिसको कि आप लिया जा सकता है इसको।
हम्म।
सर लखोटिया जी, आप कुछ इन्हें टैक्स रिलेटेड यहाँ पर जानकारी देना चाहेंगे?
जरूर। सबसे पहले ये ध्यान रखना भैया कि जब लेना है मकान तो लोन लेके ही लेना हमेशा, जेब में पैसे हो तो भी इतना लोन तो जरूर लेना जिससे आपका डेढ़ लाख रुपए साल का ब्याज बन जाए, क्योंकि आयकर कानून में डेढ़ लाख रुपए तक सालाना ब्याज का भुगतान अगर आप करते हैं रेसिडेंशियल मकान के लिए, वो छूट दिलाता है। और कुल मिलाकर इसका इंपैक्ट ये होगा पैंतालीस हजार रुपए तक इनकम टैक्स आपका बच पाएगा।
ऑल राइट, तो अगर आपके बजट में है पंद्रह लाख तक में घर लेना तो आप इसका फायदा उठाइए जो आपको छूट मिल रही है एक परसेंट की। लेकिन लखोटिया जी ने ये भी कहा कि जब भी घर लेना तो लोन लेके, लोन ही लीजिएगा और तभी आप इसका ज्यादा फायदा उठा पाएंगे। चलिए वक्त एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम कुछ और सवाल लेंगे और जवाब हम जरूर देंगे। आप बने रहिए CNBC Aawaz के साथ।